गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम क्लास फॉर्थ हिंदी निकुंच लेसन नमबर 6 चांद को वो सूरज पढ़ने जा रहे हैं स्टार्ट करते हैं पठन से पूरू है जब हम चांद सूरज की बातें करते हैं तो सबसे पहले अपने दर्ती का खयाल आता है धर्ती एक ग्रह है जो सूरज की परिकर्मा करता है यानि प्रत्वी जो है वो सूर्य का चकर लगाती है तो चांद एक उपग्रह है जबकि चांद जो है वो एक उपग्रह है जो धर्ती की परिकर्मा करता है इस ब्रमांड में और भी यानि ग्रह और उपग्रह तथा प्रत्वी जो एवा एक ग्रै क्योंकि चांद उपग्राया क्यों क्योंकि चांद प्रत्वी के चारवर्ड चकर लगाता है चर्चा करें जीवन हो लिया पढ़ेंगे लेशन स्टार्ट करता हूं गर्मियों के दिन थे अनूज और इसा टीवी देख रहे थे हर साम आठ बजे उनका मन पसंद कारिय करम यानि जो प्रोग्राम में वो आता था आता है जिसे देखकर वे बहुत प्रशन होते हैं यानि खुस होते हैं वे कारिय करम देखी रहे थे कि अचानक बिजली चली गई यानि लाइट चली गई दोनों बहुत पुधाष हो गए दुखी हो गर्मी बहुत ही इसलिए दोनों छत पर जाकर बेट गए गर्मी ज़्यादा है थी इसलिए वो दोनों छत पे चले हैं छत खुली थी मंद मंद चल रही थी मंद मंद का मतलब धिमी धिमी हलकी हलकी हवा चल रही थी उपर आकर दोनों को अच्छा तो लगा पर अभी भी वे चाते थे कि बिजली आ जाए उपर आकर उन्हें अच्छा तो लगा लेकिन वो चाहते थे कि जल्दी से लाइट आजाए और वे अपना मन पसंद जो कारिय करम है उसे देख सके दोनों मुह लटकाए बेठे थे उनकी बराबर वाली छट पर रोईत भाईया टहल रहे थे उनकी बराबर वाली जो छत थी उस पर रोईद भाईया टेह रहे थे दोनों का मुह है लटका देख वे बोले क्या बात है भाई दोनों उदास क्यों हो मुह लटका हुआ देखना हो उदास दोनों को उदास देखकर उन्होंने पुछ लिया क्या बात है दोनों उदास क्यों ह यह तो उता ही रहता है लाइट तो जाती रहती है पर हमारा तो मनपसंद कारी करम निकल गया इशा ने कहा तो इसा ने कहा लेकिन लाइट जाने से हमारा जो मनपसंद प्रोग्राम हम टीवी में देख रहे थे वो निकल जाएगा कोई बात नहीं आज कुछ और देख लो रोईत बहिया बोले रोईत बहिया ने का कोई बात नहीं है आज कुछ और देख लो तो क्या देखे अनूज बोला अनूज ने का क्या देखे तो रोईत बहिया बोले अरे उपर तो देखो यानि रोहित भयने का उपर आस्मान की तरफ देखो वाह चांद और तारिक इतने चमक रहे हैं पर रोज तो चांद इतना नहीं चमकता आज ये इतना क्यों चमक रहा है भईया अनुज ने पूछा अनुज ने उपर आस्मान में देखा तो चांद चमक रहा तो वो सुंदर लगा तो उसने का वा चांद और तारिक इतने ज्यादा चमक रहे हैं पर रोज तो चांद इतना नहीं चमकता रोज एक जैसा नहीं चमकता है आज इतना क्यों चमक रहा है अनुज ने रोहित से पूछा तो रोहित बता रहा है आज पूर्णिमा जो है चान्द इतना चमकरा एक दो हिं बहुआ कि रात पहले दिखाई नहीद Talk जो है हिंदी महीनों में 15-15 दिनों का टाइम पिरेड होता है जिसमें पहले 15 दिन जो हता है उसमें पुर्णिमा होती है और फिर आगे जो है अमावश्या आती है पुर्णिमा के दिन जो है वो चांद पूरा दिखाई देता है अमावश्या के दिन चांद बिल्कुल भी के चारों और चकर लगाता है, चांद हमारे दर्ती के चारों और चकर लगाता है, परत्वी के चारों और चकर लगाता है, इसलिए ये एक उपगर है, दर्ती से कुछ लोग रोकेट में बेट कर चांद पर गए हैं, हमारे परत्वी से कई जो साइंटिस्ट है, वो रोकेट मे नमूने दर्ती पर लेकर रहे हैं यानि जो साइंटिस्ट है वो चांद के चांद पर जहां पर मिट्टी और चट्टाने हैं गट्टे हैं तो वहां की मिट्टी और दर्ती के नमूने लेकर रहे हैं पिक्चर भी लेकर रहे हैं पर भईया चांद में इतनी चमक कहां से आती है अनुज ने पुछा, अनुज ने पुछले कि चांद चमकता क्यों है, कहां से चमकता है, कैसे चमकता है तो रोईद भईया बोले, चांद को सूरज से परकास मिलता है चांद को सूरज की रोसनी चांद पे गिरती है, तो चांद चमकता है हमारी दर्ती को भी वही प्रकास देता है सूरज हमारी दर्ती के सामने जब होता है तो दर्ती पे भी प्रकास होता है चांद के पास अपना प्रकास नहीं होता है चांद के पास जैसे सूर्य के पास प्रकास है वैसे चांद के पास प्रकास नहीं है चांद तो सूरज के सामने आने पर चांद जो है वो चमकता है लेकिन सूरज को यह प्रकास कहां से मिलता है इसा ने पुछ लिया इसा ने पुछा तो सूरज कैसे चमकता है तो सूरज एक तारा है रोईत बता रहे हैं कि सूरज एक तारा है नक्षत्र है उसके पास अपना परकास है उसके पास रोशनी जो हो खुद की है आस्मान में जो तारे चमचमा रहे हैं सब हमारे सुरज की ही तरह है सूरज भी एक परकार का तारा है और आस्मान में जो तारे हैं वो भी चमचमाते हैं तो इन में से कई तारे तो सूरज से भी बड़े हैं जो तारे आकास में चमचते हैं वो सूरज से भी बड़े हैं ये हम से बहुत दूर है इसलिए छोटे दिकाई देते हैं तो रोईद ने बताया कि ये हमसे बहुत ज़्यादा दूर है तारे, इसलिए ये छोटे दिखाई देती हैं। अनुज और इसलिए बड़े ध्यान से रोईद वया की बातें सुन रहे थे, तब ही उनके छेत्र की बिजली आ गई, यानि उनके एरिया का जो इलाका था, वहां की लाइट आ गई, दोनों उठे और रोईद वया को बाई बाई कहकर च्छत से नीचे उतर आए, पर आज वे खुष थे, क्योंकि रोईद वया ने इतनी अच्छी जानकारी जो दी थी, वे बहुत खुष हो गए, क्योंकि रोईद वया ने उनको चांद सुरज और तारों के बारे में जो है, बहुत अच्छी जानकारी दी थी, तो इस परकार ये लेसन कंप्लिट हुआ, उम्मीद कर यह लेशन आपको समझ में आएगा यह वीडियो देखने के बाद आप इस लेशन को रीड करेंगे अपने बुक में इस लेशन का जो भी बुक पार्ट और नोट बुक पार्ट होगा वो आपको सेंड कर दिया जाएगा थेंक्यू है वे नाइस टी